प्रश्न 20, दो वर्गों के परिमाप 748 सेंटीमीटर और 336 सेंटीमीटर है, उस वर्ग का परिमाप ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल उन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर हो। प्रश्न 20, तो प्रश्न 20 में हम लिखेंगे पहले, तो दिया हुआ है दो वर्गों के परिमाप 748 सेंटीमीटर और 336 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे दो वर्ग दिया हुआ है, तो लिखेंगे पहले वर्ग का परिमाप बराबर 748 सेंटीमीटर। पहले वर्ग का परिमाप कितना दिया हुआ है, 748 सेंटीमीटर। तो हम जानते हैं कि वर्ग का परिमाप का सूत्र होता है 4 गुना भुजा। तो 4 गुना भुजा बराबर कितना दिया हुआ है, 748 सेंटीमीटर। तो भुजा कितना हो जाएगा, यानी पहले वर्ग का भुजा कितना आ जाएगा इसका, तो भुजा बराबर 748 बटा चार सेंटीमीटर, यानी कितना हो जाएगा, 4 से भाग दे देंगे क्योंकि बराबर के बायां तरफ भुजा के साथ 4 गुना में है, तो दायां तरफ जाएगा तो 4 भाग में हो जाएगा, यानी 748 बटा चार लिख लेंगे। तो 4 से भाग देंगे तो 4 गुना एक चार, 3 इधर गया तो 34 हो गया, तो चरियठी बत्तीस लगाएंगे, 2 इधर गया तो 28, चार सते अट्ठाईस, यानी 187 सेंटीमीटर। ये आ गया पहले वर्ग का भुजा, यानी पहला जो वर्ग है उसका भुजा है 187 सेंटीमीटर, यानी प्रत्येक भुजा कितना है 187 सेंटीमीटर। अब हम निकाल लेंगे इसका क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल बराबर, तो हम जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग, यानी 187 का वर्ग, और यहाँ पे लिख लेंगे वर्ग सेंटीमीटर, क्योंकि क्षेत्रफल वर्ग में आता है यानी सेंटीमीटर है तो वर्ग सेंटीमीटर लिख लेंगे। तो 187 का वर्ग यानी 187 गुना 187 करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो देखिए एक सौ सतासी गुना एक सौ सतासी कर लेते हैं, सात सते उनचास, आठ सते छप्पन, चार साठ, सात छः तेरह, आठ सते छप्पन, आठ आठ चौंसठ, पाँच उनहत्तर, आठ छः चौदह, एक सौ सतासी, नौ छः नौ सात सोलह, तीन उन्नीस, आठ एक नौ, नौ चार तेरह, एक चौदह, दो एक तीन, यानी कितना आ गया चौंतीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर। तो लिख लेंगे यहाँ पे चौंतीस हज़ार। तो पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकल चुका है चौंतीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर। ठीक है, अब दूसरे वर्ग में आते हैं, तो लिखेंगे यहाँ पे दूसरे वर्ग का परिमाप बराबर, तो दूसरे वर्ग का परिमाप कितना दिया हुआ है तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर। तो वर्ग का परिमाप का सूत्र होता है चार गुना भुजा, तो चार गुना भुजा बराबर तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर। तो भुजा बराबर कितना आ जाएगा, यानी दूसरे वर्ग का भुजा तीन सौ छत्तीस बटा चार, चार से भाग दे देंगे तो दूसरे वर्ग का प्रत्येक भुजा निकल जाएगा। तो ये हो गया, चार से भाग देंगे तो चार अठी बत्तीस, एक इधर गया तो सोलह, चार चौक सोलह, यानी चौरासी सेंटीमीटर। तो ये हो गया दूसरे वर्ग का प्रत्येक भुजा। अब इसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, यानी दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल बराबर, तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग। तो भुजा कितना है यहाँ पे चौरासी सेंटीमीटर, तो चौरासी का वर्ग, और क्योंकि सेंटीमीटर में है तो इसीलिए क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में होगा। चौरासी का वर्ग यानी चौरासी गुना चौरासी कर लेते हैं अब, तो चौरासी गुना चौरासी, चार चौक सोलह, आठ चौक बत्तीस, एक तैतीस, आठ चौक बत्तीस, आठ आठ चौंसठ, तीन सड़सठ, छः तीन दो पाँच, सात तीन दस, छः एक सात, कितना आ गया? सात हजार छप्पन। तो लिख लेंगे यहाँ पे सात हजार छप्पन वर्ग सेंटीमीटर। ये हो गया दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल। तो अब हम दोनों वर्ग का क्षेत्रफल निकाल चुके हैं, ठीक है। दो दो वर्गों का परिमाप दिया हुआ था, तो दोनों का परिमाप से हम पहले भुजा निकालें, उसके बाद क्षेत्रफल निकाल चुके हैं। अब कह रहा है कि उस वर्ग का परिमाप ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल उन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर हो। तो देखिए कुल क्षेत्रफल या लिखेंगे दोनों वर्गों, दोनों दोनों वर्गों दोनों वर्गों का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। तो दोनों वर्ग का क्षेत्रफल को जोड़ देंगे, तो पहला वर्ग का क्षेत्रफल कितना आया था? चौंतीस हजार नौ सौ उनहत्तर जोड़ दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल सात हजार छप्पन, दोनों वर्ग सेंटीमीटर में है तो यहाँ पे लिख लेंगे वर्ग सेंटीमीटर। तो दोनों वर्गों का क्षेत्रफल, तो पहले दोनों वर्ग वर्गों के क्षेत्रफल को जोड़ेंगे, क्योंकि पूछ रहा है कि उस वर्ग का परिमाप ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल उन दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर हो। तो दोनों वर्गों के क्षेत्रफल को जोड़ेंगे अब, तो कितना आ जाएगा, नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक, छः पाँच ग्यारह, एक बारह, नौ एक दस, हाथ में रहा एक, चार सात चार ग्यारह, एक बारह, तीन एक चार, यानी बयालीस हजार पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर। ये आ गया दोनों वर्गों का क्षेत्रफल। अब हमसे पूछ रहा है कि परिमाप ज्ञात करें, तो देखिए परिमाप ज्ञात करने के लिए हमें भुजा निकालना होगा, दोनों वर्गों का भुजा, दोनों वर्गों का क्षेत्रफल का योग करके इतना आया है। अब भुजा निकाल लेते हैं। तो हम जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग, भुजा का वर्ग। तो भुजा का वर्ग बराबर कितना आया है, बयालीस हजार पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, क्षेत्रफल आया है तो क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, भुजा वर्ग, भुजा का वर्ग। तो लिख लेंगे भुजा का वर्ग बराबर बयालीस हजार पच्चीस इस तरह से लिख लेंगे। तो भुजा बराबर क्या हो जाएगा, यानी प्रत्येक भुजा अंडर रूट बयालीस हजार पच्चीस, भुजा सेंटीमीटर में आएगा। तो देखिए बयालीस हज़ार पच्चीस का हम वर्गमूल निकालेंगे, क्योंकि बराबर के बायां तरफ वर्ग में है तो वर्ग घात दो है, घात दो को इस तरफ भेजेंगे तो अंडर रूट में हो जाएगा। तो भुजा बराबर यानी बयालीस हज़ार पच्चीस का वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो देखिए दो दो अंक का जोड़ा लगा लेंगे तो दो चार बचा तो दो दूना चार, चार में से चार गया शून्य, यहाँ पे जोड़ देंगे, यहाँ पे दो लिखेंगे। अब बीस उतारेंगे नहीं लगेगा तो पच्चीस भी उतार देंगे। अब यहाँ शून्य देंगे तो यहाँ भी शून्य देंगे, पाँच बार में लग जाएगा, यानी दो सौ पाँच आया। कितना आया? दो सौ पाँच सेंटीमीटर। अब दोनों वर्गों का जो क्षेत्रफल आया था उससे हम भुजा निकाल लिए हैं दो सौ पाँच सेंटीमीटर। अब निकाल लेते हैं परिमाप। तो परिमाप बराबर क्या होता है, वर्ग का परिमाप का सूत्र चार गुना भुजा, चार गुना भुजा। तो चार गुना भुजा कितना आया है दो सौ पाँच, गुना कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, चार दूना आठ, यानी आठ सौ बीस सेंटीमीटर हो जाएगा इसका उत्तर। इसका उत्तर हो जाएगा आठ सौ बीस सेंटीमीटर। तो प्रश्न में पूछ रहा था कि उस वर्ग का परिमाप ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल उन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर हो। तो कितना आ गया है आठ सौ बीस सेंटीमीटर, यानी उस वर्ग का परिमाप कितना आ गया है आठ सौ बीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न बीस, तो इस तो इसको देख लेते हैं एक बार।